Hey guys, welcome back to chill medicos. आज का अपना टॉपिक है regulation of BP, मतलब regulation of blood pressure, ठीक है। blood pressure का regulation कैसे होता है, ठीक है। और इसमें अपन आज जो मेनली पढ़ेंगे टॉपिक, ठीक है, regulation, वो अपन पढ़ेंगे nervous mechanism, ठीक है, मतलब शॉर्ट टर्म regulation, ठीक है। शॉर्ट टर्म regulation अपन यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, ठीक है, शॉर्ट टर्म regulation mechanism. तो यार लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe कर लेना, ठीक है, और जो नोट्स चाहिए आप वो मेरे टेलीग्राम चैनल से ले सकते हो, ठीक है। इस लेक्चर में अपन पढ़ लेंगे शॉर्ट टर्म regulation, अगले वाले में बाकी तीन बचे बचे अपन देखेंगे, ठीक है। तो देखो, four regulatory mechanism to maintain the BP, यहाँ पे BP को मेंटेन करने के लिए चार रेगुलेटरी mechanism चलते हैं, ठीक है, regulation के लिए, ठीक है, विद इन नॉर्मल लिमिट्स, ठीक है, नॉर्मल लिमिट्स में, ठीक है। पहला क्या होता है, पहला होता है अपना nervous mechanism, ठीक है, और शॉर्ट टर्म regulation, ठीक है। सेकंड होता है अपना renal mechanism, मतलब long term regulation. फिर होता है हार्मोनल और अपना Local mechanism, ठीक है। तो यार यूनिवर्सिटी जो क्वेश्चन पूछती है वो मेनली पूछती है अपना किसके ऊपर, शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म के ऊपर, ठीक है। तो इस वीडियो में अपन पढ़ेंगे क्या, शॉर्ट टर्म, ठीक है, इसमें शॉर्ट टर्म पढ़ लेंगे पार्ट फर्स्ट में, और पार्ट सेकंड में अपन पढ़ेंगे रीनल, हार्मोनल एंड Local, ठीक है। तो यहाँ पे एक डायग्राम दे रखा है यहाँ पे, ठीक है, regulation of blood pressure का। तो एक होता है nervous mechanism, ठीक है, nervous mechanism का regulation कैसे होता है, by vasomotor centre and impulse from the periphery. Renal mechanism देखेंगे, ठीक है, वो रीनल में बताऊंगा आपको, हार्मोनल में और अपना Local में, ठीक है। तो अभी अपने को यहाँ पे क्या पढ़ना है, nervous mechanism, ठीक है। तो nervous mechanism को पढ़ते हैं यहाँ पे अपन, ठीक है। तो nervous mechanism, ठीक है, इसको अपन बोलते हैं शॉर्ट टर्म regulation, ठीक है। Short term regulation also known as nervous mechanism, ठीक है, कि कैसे अपना शॉर्ट टर्म के लिए कैसे रेगुलेट करता है अपना nervous mechanism किसको, blood pressure को, ठीक है। क्विक इन एक्शन, जो nervous mechanism होता है वो क्विक इन एक्शन होता है, जल्दी एक्शन शो करता है, ठीक है। Operates through the vasomotor system, ठीक है। तो वासोमोटर जो सिस्टम होता है, सिस्टम तीन चीज़ों से मिलकर बनता है। पहला होता है वासोमोटर सेंटर, ठीक है, वासो कंस्ट्रिक्टर फाइबर्स और वासो डायलेटर फाइबर्स, ठीक है। जब मैंने आपको बेटा heart रेट का regulation बताया था तो वहाँ पे भी मैंने आपको बताया था क्या, वासोमोटर सेंटर, ठीक है, मोटर या फिर अपन बोल सकते हैं इफरेंट इम्पल्स या फिर इफरेंट फाइबर्स। और थर्ड बताया था मैंने वहाँ पे आपको क्या, वहाँ पे थर्ड बताया था आपको सेंसरी, ठीक है, या फिर अपन आफ्रेंट नर्व फाइबर्स। तो यहाँ पे क्या है अपना मेनली वासोमोटर सेंटर्स, ठीक है, वासोमोटर सेंटर्स जो एरिया थे, ठीक है, वासो कंस्ट्रिक्टर एरियाज, वासो डायलेटर एरिया से अपन heart रेट में भी पढ़ के आए थे, यहाँ पे आपको रिवाइज करवा दूंगा, ठीक है। वासो कंस्ट्रिक्टर फाइबर्स नए पढ़ेंगे अपन यहाँ पे और वासो डायलेटर फाइबर्स अपन यहाँ पे न्यूली पढ़ने वाले हैं, ठीक है। वासोमोटर सेंटर अपन पहले भी पढ़ चुके हैं तो यहाँ पे जल्दी पढ़ा दूंगा आपको मैं। तो स्टार्ट करते हैं वासोमोटर सेंटर पहला, ठीक है, जो वासोमोटर सिस्टम का अपना तीन कंपोनेंट का पहला पार्ट है, ठीक है, वासोमोटर सेंटर्स। तो bilaterally situated in the reticular formation of the medulla and lower part of the pons, ठीक है। तो रेटिकुलर फॉर्मेशन बेटा आपको पहले ही सीएनएस में पढ़ा दिया मैंने, ठीक है। तो क्या होता है, रेटिकुलर फॉर्मेशन एक्सटेंड करता है अपना कहाँ, पोन्स से, ठीक है, मेडुला में, ठीक है। तो यहाँ पे एक्सटेंड देता है और उसी के दोनों साइड अपने को क्या देखने को मिलते हैं, वासोमोटर सेंटर्स, ठीक है।
Vasomotor centres consist of three area, तीन एरिया से कंसिस्ट होते हैं। पहला होता है कौन सा, वासो कंस्ट्रिक्टर एरिया, वासो डायलेटर एरिया और सेंसरी एरिया, ठीक है। तीनों एरिया को फिर से रिवाइज कर लेते हैं अपन, हार्ट रेट के regulation बता के ही आया हूँ, फिर से रेगुले अपन यहाँ पे देख लेते हैं लेकिन, ठीक है। वासो कंस्ट्रिक्टर एरिया क्या होता है, also called the pressor area, इसको अपन प्रेशर एरिया भी बोलते हैं, ठीक है। Second, forms the lateral portion of the vasomotor centre, vasomotor centre का ये लेटरल पोर्शन बनाता है, ठीक है। Vasoconstrictor area sends impulse to the blood vessels, ये ब्लड वेसल्स को इंपल्स भेजते हैं, ठीक है, through the sympathetic vasoconstrictor fibres, ठीक है, किसके थ्रू, सिंपैथेटिक वासोकंस्ट्रिक्टर फाइबर, कौन से सिंपैथेटिक, ठीक है, ये चीज़ आपको यहाँ याद रखनी, ठीक है। इसकी वजह से क्या होता है, stimulation of area cause the vasoconstriction. अगर यहाँ पे वासोकंस्ट्रिक्टर एरिया का अगर स्टिमुलेशन हो रहा है तो इस वजह से क्या हो जाएगा, वासोकंस्ट्रिक्शन, मतलब वेसल्स कॉन्स्ट्रक्ट कर जाएंगी, ठीक है, सिकुड़ जाएंगी, इस वजह से rise in arterial blood pressure, मतलब BP इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। आगे बात करते हैं सेकंड, वासो डायलेटर एरिया क्या करवाते हैं अपना, इनको अपन डिप्रेसर एरिया भी बोलते हैं, ठीक है, मतलब इनका काम क्या रहता है, डिप्रेस करने का, ठीक है। तो फॉर्म्स दी मीडियल पोर्शन, ठीक है, of the vasomotor centres, vasomotor centres का मीडियल पोर्शन बनाएंगे, ठीक है। Area suppress the vasoconstrictor area, ठीक है, area suppress the vasoconstrictor area जो होता है उसको ये सप्रेस करवाते हैं, ठीक है। वासो डायलेटर एरिया क्या करेगा, वासो कंस्ट्रिक्टर एरिया को सप्रेस करवाता है। इस वजह से क्या होता है, देखो वासो अपना जो कंस्ट्रिक्टर एरिया था वो स्टिमुलेटरी होता है, इस वजह से क्या ब्लड का कॉन्स्ट्रक्शन होता है, ठीक है। अगर इस वासो कंस्ट्रिक्टर एरिया को अगर मैं क्या कर दूं, सप्रेस करवा दूं नेगेटिवली, तो क्या होगा कि इसका जो काम था कॉन्स्ट्रिक्शन का वो नहीं कर पाएगा, तो इस वजह से क्या जो ब्लड वेसल्स थी वो डायलेट कर जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो वासो डायलेटर एरिया का रहता है वो क्या करता है, अपना सप्रेस करवा देता है वासो कंस्ट्रिक्टर एरिया को, ठीक है। तो concern with the cardio inhibitory, ठीक है, कार्डियो इनहिबिटरी भी होता है, आपने पता है कि कार्डियो जो अपना वैसो डायलेटर एरिया होता है, जब अपन हार्ट रेट regulation पढ़ा था तो वासो डायलेटर एरिया से क्या निकलता था अपना बेगल टोन, बेगल टोन क्या करती थी अपनी जनरली हार्ट रेट को कम करवाती थी, ठीक है। सेंसर एरिया देखते हैं जो अपना कहाँ सिचुएटेड होता है बेटा, ट्रैक्टस सोलिटेरियस एक न्यूक्लियस होती है जो कि अपना पोन्स और मेडुला में मिलती है, ठीक है। In the nucleus of tractus solitarius में अपने को सेंसरी एरिया मिलेगा, situated in the posterior part of the medulla and pons, ठीक है। तो area receive the sensory impulse by the glossopharyngeal nerve and vagus nerve, ठीक है। सेंसरी एरिया है बेटा तो सेंसेशन ही लेगा ना, सेंसेशन कहाँ से आते थे अपने बैरो रिसेप्टर से, क्योंकि ये रिसेप्टर रिसेप्टर हमेशा सेंसेशन लाते हैं, ठीक है। तो बैरो रिसेप्टर एंड कीमो रिसेप्टर, ठीक है। तो इनके लिए दो नर्व रहती है मेनली, ठीक है, ग्लोसोफेरेंजियल नर्व और वेगस नर्व। ग्लोसोफेरेंजियल नर्व कहाँ से लेके आती थी अपनी, ग्लोसोफेरेंजियल नर्व अपनी एरो, वो अपना कैरोटिड साइनस से लेके आती थी, ठीक है। और जो अपनी रहती थी कौन सी, वेगस नर्व, वो अपनी एरोटिक आर्च से लेके आती थी, ठीक है।
Sensory area controls the vasoconstrictor and vasodilator area, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, आप एक चीज़ यहाँ समझिए बेटा कि अपना क्या है यहाँ पे एक सेंसरी एरिया है, ठीक है, और अपने क्या है ये वासो कंस्ट्रिक्टर एरिया और वासो डायलेटर एरिया, ठीक है। अब क्या करेगा, सेंसरी एरिया के पास इम्पल्स आएगी, ठीक है, सेंसरी एरिया ने सेंस कर लिया उस इम्पल्स को, फिर उसके बाद वो कमांड देती है किसको, वासो कंस्ट्रिक्टर एरिया को और वासो डायलेटर एरिया को। अब वो पॉजिटिव कमांड भी दे सकती है और नेगेटिव कमांड भी दे सकती है, ठीक है, वो डिपेंड करता है अपनी सिचुएशन के ऊपर, ठीक है। आगे बात करते हैं अपन यहाँ पे वासो कंस्ट्रिक्टर फाइबर्स देख लेते हैं। तो अपन ने क्या यहाँ पे अपना वासोमोटर सिस्टम का पहला पार्ट देख लिया, वासोमोटर सेंटर्स। अब देखते हैं अपन वासो कंस्ट्रिक्टर फाइबर्स, ठीक है। तो vasoconstrictor fibres belongs to the sympathetic division of A N S, मतलब ऑटोनोमिक सिस्टम, ठीक है। तो ऑटोनोमिक सिस्टम के दो डिवीजन होते हैं, एक सिंपैथेटिक होता है बेटा, दूसरा होता है पैरासिम्पैथेटिक, ठीक। तो जो सिंपैथेटिक डिवीजन होता है, ठीक है, तो उससे बिलोंग करते हैं अपने वासो कंस्ट्रिक्टर फाइबर, मतलब जो ब्लड वेसल को कंस्ट्रिक्ट करवाएंगे, ठीक है। तो fibre cause the vasoconstriction by the releasing of neurotransmitter substance, जिसे अपन बोलते हैं नॉन एड्रेनल। तो नॉन एड्रेनल क्या करवाता है अपना वासो कंस्ट्रिक्शन, ठीक है। तो क्या होता है इसमें मेनली कि जो उसके अपने वासो कंस्ट्रिक्शन फाइबर्स जाते हैं ब्लड वेसल्स के पास, तो ब्लड वेसल्स पे जाके ये क्या करते हैं, ये रिलीज करवा देते हैं न्यूरोट्रांसमीटर नॉन एड्रेनल। तो नॉन एड्रेनल के लिए रिसेप्टर्स पाए जाते हैं अपने, ठीक है, किसमें, स्मूथ मसल्स होती है अपनी, किसमें, ब्लड वेसल्स में। तो स्मूथ मसल के ऊपर अल्फा रिसेप्टर्स पाए जाते हैं, तो वो अल्फा रिसेप्टर्स से जाके बाइंड हो जाता है नॉन एड्रेनल, और वहाँ पे क्या हो जाता है, वहाँ पे फिर क्या हो गया, यहाँ पे अपना क्या नॉन एड्रेनल क्या हो गया, यहाँ पे अपना एक सिग्नल जो कि अपना रिसेप्टर्स के पास पहुंचा, फिर रिसेप्टर से क्या फर्दर आगे एक्शन चलेगा, ठीक है, सेकेंडरी मैसेंजर, थर्ड मैसेंजर, तो इनके थ्रू एक्शन शो होगा। जो एक्शन शो होता है वो होता है अपना वासो कंस्ट्रिक्शन का, ठीक है। आगे बात करते हैं और अपन, ठीक है, अब बात करते हैं वासो कंस्ट्रक्टर फाइबर्स, ठीक है, major role in the regulation of BP, ठीक है। एक चीज, ये पॉइंट आपको यहाँ लिखा दिया है ना मैंने, वासो कंस्ट्रक्टर फाइबर्स का मेजर रोल होता है regulation of BP में, तो इसको आप अपने जहन में बसा लीजिए कि जो वासो कंस्ट्रक्टर फाइबर्स का रोल होता है मेनली, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कहाँ पे, वहाँ पे जब मैं heart रेट का regulation पढ़ रहे थे तो वेगल टोन थी, ठीक है, उसका मेन काम था क्या, heart रेट को रेगुलेट करने में। ऐसे यहाँ पे जो वासो कंस्ट्रक्टर फाइबर्स होते हैं इनका मेन रोल किसमें होता है, regulation of blood pressure में, ठीक है। वासोमोटर टोन की बात कर लेते हैं, ठीक है। वासोमोटर टोन क्या होती है, continuous discharge of impulse from the, ठीक है, वासो कंस्ट्रक्टर सेंटर्स, ठीक है, थ्रू दी वासो कंस्ट्रक्टर फाइबर्स, ठीक है। अब क्या हो गया, अब वासो कंस्ट्रक्शन एरिया पढ़े थे अपन ने, ठीक है, वासो कंस्ट्रक्टर एरिया पढ़ा था अपन ने किसमें, वासोमोटर सेंटर्स में, ठीक है। तो अब जो वासो कंस्ट्रक्टर एरिया थे बेटा, उनने इंपल्स रिलीज की, तो वो इंपल्स किसके थ्रू जाएगी, वासो कंस्ट्रक्टर फाइबर्स के थ्रू, ठीक है। तो वासो कंस्ट्रक्टर फाइबर थ्रू वो इंपल्स जाएगी, तो जो वहाँ पे इंपल्स रिलीज हो रही है वासो कंस्ट्रक्टर एरिया में से, ठीक है, तो उसी को अपन बोलते हैं वासोमोटर टेन टोन, ठीक है, वासोमोटर टोन। अब वो वासोमोटर टोन क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे जो अपना वासो कंस्ट्रक्टर एरिया है, ठीक है, vasoconstrictor area continuous impulse release कर रहा है, तो उसी को अपन बोलते हैं वासोमोटर टोन, ठीक है। तो blood pressure directly proportional to the vasomotor tone, ठीक है। अब क्या होगा कि वासोमोटर टोन है अपनी, ठीक है, मतलब इंपल्स रिलीज कर रहा है वासो कंस्ट्रिक्टर एरिया, ठीक है। तो क्या होगा, ब्लड जो, जो अपनी ब्लड वेसल होगी उसका कॉन्स्ट्रक्शन होना होगा, ठीक है। तो कंटिन्यूअस क्या कॉन्ट्रैक्शन चलता रहता है ब्लड वेसल का, तो क्या होगी, ब्लड वेसल जनरली कॉन्ट्रैक्ट करके रहती हैं, ठीक है। अब ब्लड वेसल जनरली कॉन्ट्रैक्ट करके रहेंगी तो इसका मतलब क्या है कि उनका ल्यूमेन कम हो जाएगा, तो मतलब blood pressure इंक्रीज हो जाएगा। तो इसलिए बोला कि जितनी वासोमोटर टोन होगी बेटा उतना ज़्यादा अपना blood pressure होगा, सिंपल, ठीक है। Also called the sympathetic vasoconstrictor tone, ठीक है। वासोकंस्ट्रिक्टर टोन क्यों बोलना है कि यहाँ पे अपने फाइबर्स कौन से हैं, सिंपैथेटिक फाइबर्स हैं, ठीक है, जो कि डिवीजन है ए एन एस का, ठीक है। वासोकंस्ट्रिक्टर एरिया से आ रहे हैं, ठीक है, और टोन मतलब कि कंटिन्यूअस इंपल्स रिलीज हो रही, तो इसलिए अपन इसको सिंपैथेटिक वासोकंस्ट्रिक्टर टोन भी बोल सकते हैं और सिंपैथेटिक टोन भी बोल सकते हैं, ठीक है। इन दोनों नाम को आपको याद करके रखना है, ठीक है। इतना समझ आ गया। अगर मैं बात करूं इसी की, तो अपन ने heart रेट में क्या पढ़ा था, heart रेट में अपन ने पढ़ा था कि पैरासिम्पैथेटिक टोन क्या होती थी, वेगल टोन होती थी, ठीक है। पैरासिम्पैथेटिक टोन कौन सी होती थी, वेगल टोन। और वहाँ पे क्या होता था, जो सिंपैथेटिक टोन होती थी वो अपनी क्या करवाती थी, वो अपनी मेनली heart रेट को इंक्रीज करवाती थी, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो रहा है अपना, अपना यहाँ पे जो वासोमोटर टोन है, सिंपैथेटिक टोन है, वो अपनी ब्लड वेसल को कॉन्स्ट्रक्ट करवाएगी, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होता था, मेनली जो सिंपैथेटिक टोन होती थी वो heart रेट बढ़वाती थी, मतलब कि इनडायरेक्टली blood pressure इंक्रीज करवा रही थी। तो यहाँ पे भी मेनली क्या हो गया, यहाँ पे भी जो अपनी टोन हो रही है वासोमोटर टोन, ठीक है, तो वो भी यहाँ पे क्या करवा देगी, अपनी कंस्ट्रक्शन इंक्रीज करवाएगी वेसल्स का, इस वजह से टोन होगी, वो अपना blood pressure होगा ना वो इंक्रीज कर जाएगा, ठीक है। सेकंड देखते हैं वासोडाइलेटर फाइबर्स को, ठीक है। तो वासोडाइलेटर फाइबर्स होते हैं बेटा जो, जो अपने तीन प्रकार से होते हैं। पहले होते हैं पैरासिम्पैथेटिक वासोडाइलेटर फाइबर, ठीक है, दूसरे होते हैं सिंपैथेटिक वासोडाइलेटर फाइबर, तीसरे होते हैं एंटीडोर्मिक वासोडाइलेटर फाइबर, ठीक है। तो एक एक करके अपन इनको पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो पैरासिम्पैथेटिक वासोडाइलेटर फाइबर्स क्या होते हैं, ठीक है। पैरासिम्पैथेटिक वासोडाइलेटर फाइबर्स अपने क्या काम करवाएंगे, cause dilation of blood vessels by releasing acetylcholine, ठीक है। एसिटाइल कोलिन क्या होता है, न्यूरोट्रांसमीटर होता है। ये अपना मेनली क्या काम करवाता है, ये अपना वासोडाइलेटर का काम करवाता है, ठीक है। अगर मतलब ब्लड वेसल्स के पास पहुंच जाएगा तो ब्लड वेसल्स को डायलेट करवा देगा, ठीक है। तो पैरासिम्पैथेटिक वासोडाइलेटर फाइबर क्या करवाएंगे, अपना वासोडाइलेशन, ठीक है। सेकंड देखते हैं सिंपैथेटिक वासोडाइलेटर फाइबर, ठीक है। तो अब सिंपैथेटिक वासोडाइलेटर फाइबर्स होते हैं, अपन अभी ऊपर कौन सा पढ़ के आए, सिंपैथेटिक वासोकंस्ट्रिक्टर फाइबर। अब यहाँ पे अपन कौन सा पढ़ रहे हैं, सिंपैथेटिक वासोडाइलेटर फाइबर, ठीक है। तो क्या होते हैं, fibre cause the vasodilation in the certain areas, कुछ एरिया में ये वासोडाइलेशन का काम करवाते हैं। कैसे, सीक्रेट करके एसिटाइल कोलिन, ठीक है, क्योंकि एसिटाइल कोलिन क्या होता है, वो ब्लड वेसल को डायलेट करवा देता है। तो अब यहाँ पे रिलीज क्या करना पड़ेगा सिंपैथेटिक वासोडाइलेटर फाइबर को, एसिटाइल कोलिन, ठीक है।
तो fibres called the sympathetic vasodilator और सिंपैथेटिक कोलर्जेनिक फाइबर, ठीक है। Signals from the vasodilator fibres generate in the cerebral cortex, ठीक है। तो अब क्या होता है, जो सिग्नल होता है ना वासोडाइलेटर फाइबर्स का, वो जनरेट कहाँ होता है, सेरिब्रल कॉर्टेक्स में, ठीक है। सेरिब्रल कॉर्टेक्स से कहाँ आएगा, lateral grey horn of the spinal cord, किस किस के थ्रू आएगा, by the hypothalamus and mid brain and medulla के थ्रू, ठीक है। फिर क्या होगा, impulse activate the pre ganglionic sympathetic fibre. जो प्री गैंग्लियोनिक मतलब जो गैंग्लियन होता है उससे पहले वाले फाइबर्स को क्या करेगा, स्टिमुलेट करेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ दिख रही होगी कि सिंपैथेटिक की बात कर रहे हैं, तो मैंने आपको बेटा एक बताई है बात, क्या होता है अपना, मान के चलो ये मेरी क्या है पूरी की पूरी स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है। तो स्पाइनल कॉर्ड के साइड में एक सिंपैथेटिक चेन रन करती है, ठीक है, सिंपैथेटिक चेन रन करती है। मतलब क्या हुआ कि अगर कोई सा भी फाइबर स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू आएगा, ठीक है, तो वो क्या करेगा, पहले नंबर सिंपैथेटिक चेन के अंदर जाएगा, फिर सिंपैथेटिक चेन से निकल के फर्दर वो किसी ऑर्गन के पास जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे चेन के अंदर होते हैं गैंग्लिया, तो जो गैंग्लियन से पहले फाइबर्स आते हैं, मतलब स्पाइनल कॉर्ड में कोई न्यूक्लियस होगी, उस न्यूक्लियस से निकल के जो अपनी अपनी यहाँ पे सिंपैथेटिक चेन है, तो उस चेन तक आने वाले फाइबर्स को अपन बोलेंगे प्री गैंग्लियोनिक, ठीक है, मतलब कि गैंग्लियन अपने सिंपैथेटिक चेन में, तो उससे पहले वाले फाइबर होगा प्री गैंग्लियोनिक। फिर क्या होगा, सिंपैथेटिक चेन से सिंपैथेटिक फाइबर्स निकल के जाएंगे किसी ऑर्गन के पास, ठीक है, तो वो गैंग्लियन के बाद वाले होगा, इसलिए अपन उनको बोलते हैं पोस्ट गैंग्लियोनिक फाइबर, ठीक है। ये सिंपल कंसेप्ट था अपना। आगे बात करते हैं, in turn activating post ganglionic fibre, ठीक है। फिर क्या होता है, पोस्ट गैंग्लियोनिक फाइबर एक्टिवेट हो जाते हैं, cause the vasodilation of the blood vessel, और वो ब्लड वेसल को डायलेट कर देते हैं बाय सीक्रेटिंग एसिटाइल कोलिन, ठीक है। सिंपल कंसेप्ट था यहाँ पे भी। आगे बात करते हैं अपन थर्ड देखते हैं यहाँ पे, ठीक है। थर्ड क्या था, एंटीडोर्मिक वासोडाइलेटर फाइबर्स, ठीक है, एंटीडोर्मिक वासोडाइलेटर फाइबर्स, ठीक है। तो नॉर्मली क्या होता है, impulse produce by the cutaneous receptors, मतलब पेन रिसेप्टर्स, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे पहले समझा देता हूँ, ठीक है, डायग्राम ड्रॉ करके, उसके बाद बेटा मैं आपको इसको थ्योरी से पढ़ा दूंगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे एक चीज़ देखिए कि यहाँ पे अपनी क्या है, ये अपना क्यूटेनियस रिसेप्टर्स होगा इसके ऊपर ये वाले, ठीक है, और ये अपनी क्या हो गई ब्लड वेसल्स, ठीक है। ये चीज़ आपको मैं एक बार और बताऊंगा, ठीक है। एक्सोनल रिफ्लेक्स आपको एक बार और पढ़ाऊंगा, जब मैं आपको लुइस रिफ्लेक्स पढ़ाऊंगा, लुइस ट्रिपल रिस्पॉन्स, ठीक है, तो वहाँ पे भी आपको ये चीज़ पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया रिसेप्टर्स, और ये हो गई अपनी ब्लड वेसल्स। ब्लड वेसल्स लाल से बना देता हूँ यार, आप कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। और यहाँ जो रिसेप्टर्स हैं इसको अपन कर देते हैं ग्रीन से, ठीक है, क्योंकि अपन यहाँ पे नर्व बनाएंगे किसके थ्रू, येलो के थ्रू, ठीक है। तो अब क्या हो गया, यहाँ से अपनी कुछ एंडिंग होंगी, फ्री एंडिंग्स, जो क्या करेंगी यहाँ पे क्यूटेनियस रिसेप्टर्स की होंगी, ठीक है। वो एंडिंग से क्या कुछ सिग्नल लेके जाएंगी, तो वो कहाँ तक पहुँचता है, पोस्ट गैंग्लियोनिक फाइबर के पास। फिर वहाँ से वो एंटर करता है किसके अंदर, स्पाइनल कॉर्ड के अंदर, ठीक है। ये अपनी स्पाइनल कॉर्ड हो गई, ठीक है। तो अब क्या होता है बेटा, यहीं से अपने कुछ फाइबर डाइवर्ट करके अपने पहुंच जाते हैं कहाँ पे, ब्लड वेसल्स के पास, ठीक है। तो अब क्या होगा, जैसे ही अपना यहाँ पे, जैसे ही अगर मैं बोलूँ कि रिसेप्टर्स में, क्यूटेनियस रिसेप्टर्स में कोई सा भी पेन आ रहा है तो उस पेन को क्या वो रिसेप्ट करेंगे, तो इस वजह से जो यहाँ फाइबर थे वो स्टिमुलेट कर जाएंगे, ठीक है। जब वो फाइबर स्टिमुलेट कर जाएंगे तो इस वजह से क्या होगा, कुछ सिग्नल अपना जाएगा स्पाइनल कॉर्ड के लिए, तो यहाँ पे ये सिग्नल कुछ डाइवर्ट होके अपना आ जाता है कहाँ पे, ब्लड वेसल्स के पास, ठीक है। और ब्लड वेसल्स के पास आने की वजह से यहाँ पे वो रिलीज करता है क्या, एस्टाकोलिन वगैरह, और उसकी वजह से क्या इस ब्लड वेसल्स को डायलेट करवा देता है, ठीक है। तो ये था पूरा का पूरा अपना कॉन्सेप्ट, ठीक है। एक्सोन एक्सोनल रिफ्लेक्स, ठीक है, मतलब यहाँ पे एक्सोन से गया और एक्सोन पे आके अपना खत्म हो गया, ठीक है। मतलब एक्सोन से रिफ्लेक्स स्टार्ट हुआ और एक्सोन पे आके खत्म हो गया, ठीक है। That's called axon axonal reflex, ठीक है। आगे बात करते हैं अपन यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे देखिए आप एंटीडोर्मेटिक वासोडाइलेटर फाइबर्स के बारे में बात कर रहे थे अपन यहाँ पे, ठीक है। तो normally impulse produce by the cutaneous receptors, मतलब पेन रिसेप्टर्स जो मैं आपको डायग्राम बताया, pass through the sensory nerve fibre, ठीक है। अब आपको पता है कि रिसेप्टर से जो भी फाइबर जाते हैं वो सारे सेंसरी होते हैं, ठीक है। तो some impulse passes through the other branch of axon, ठीक है। वहाँ पे दूसरी ब्रांच थी जो कहाँ पे जाके टर्मिनेट कर रही थी अपनी ब्लड वेसल्स के पास, ठीक है। तो in opposite direction and reaches the blood vessels, तो वो ब्लड वेसल्स के पास पहुंच जाती है, ठीक है, अदर ब्रांच। तो इस वजह से क्या होता है, इम्पल्स नाउ, ठीक है, डायलेटेड ब्लड वेसल्स, अब वहाँ से जो इम्पल्स गई थी सेंसरी वो क्या, अब वहाँ पे क्या एक और दूसरी वहाँ से एक्सोन निकल के ब्लड वेसल्स के पास गया था, तो वहाँ से वो इम्पल्स चली जाएगी किसके पास, ब्लड वेसल्स के पास। तो ब्लड वेसल्स के पास जाएगी तो ब्लड वेसल्स डायलेट कर जाती है, और इसी को अपन बोलते हैं एंटीडोर्मिक और एक्सोन रिफ्लेक्स, ठीक है। आगे बात करते हैं अपन यहाँ पे fibres called the antidromic dilator fibres, in fibres को अपन क्या बोलेंगे, इनको एंटीडोर्मिक वासोडाइलेटर फाइबर्स बोलते हैं, ठीक है। अब देखते हैं अपन mechanism action of vasomotor centre, ठीक है। अब क्या होता है मेनली बच्चा कि जो अपने, ठीक है, क्या होता है जो अपने पास वासोमोटर सेंटर था जो अपन ने देख लिया, अब इसके पास डिफरेंट पार्ट से कुछ सिग्नल्स आएंगे, ठीक है, उन सिग्नल्स की वजह से अपना वासोमोटर सेंटर कुछ रिस्पॉन्स देगा, उस रिस्पॉन्स की वजह से अपना BP रेगुलेट होगा, ठीक है, सिंपल था। अब पढ़ते हैं आगे, vasomotor centres regulate BP by causing vasoconstriction या फिर वासोडाइलेशन, ठीक है, कंडीशन पे बेस्ड है। पहला अपन देखेंगे का बैरो रिसेप्टर्स, बैरो मतलब होता है बेटा pressure, pressure के रिसेप्टर्स, ठीक है, उनके थ्रू जो mechanism चलेगा उसको देखते हैं, ठीक है। ये मैं आपको heart रेट में भी बता के आया था, ठीक है। तो यहाँ पे receptors give response to change in blood pressure, ठीक है, ऑल्सो कॉल्ड प्रेसो रिसेप्टर। अब क्या ये रिस्पॉन्स करते हैं चेंज इन blood pressure, और blood pressure कैसा चेंज होना चाहिए, blood pressure जैसे ही हाई होता है उस टाइम पे बैरो रिसेप्टर्स एक्टिवेट हो जाते हैं, ठीक है, ये अपने को पता होना चाहिए। इनकी अगर मैं सिचुएशन की बात करूँ तो बैरो रिसेप्टर्स कहाँ प्रेजेंट होते हैं, वही अपना carotid sinus and ball of aorta, ठीक है। बेटा ये चीज़ मैं पहले भी heart रेट में बता के आया हूँ जब मैंने आपको पढ़ाया था वेगल टोन का regulation, ठीक है। यहाँ पर बासो जो वासोमोटर सेंटर्स थे उनका regulation, तो वहाँ पे मैं आपको ये चीज़ पढ़ा के आया हूँ, तो वहाँ पे आपको बता देता हूँ फिर भी, ठीक है, तो आपका रिवीजन हो जाएगा, ठीक है। अब क्या हुआ जनरली आप यहाँ पे देखिए इंक्रीज इन blood pressure, आपका BP इंक्रीज हुआ, फिर उसके बाद क्या होगा, BP इंक्रीज हुआ तो बैरोरिसेप्टर्स क्या करेंगे बेटा, स्टिमुलेट करेंगे, ठीक है। अब बैरोरिसेप्टर्स को अपने पता है कि कौन कौन सी नर्व सप्लाई करती है। बैरोरिसेप्टर्स को अपनी नर्व सप्लाई करती है कौन सी, ग्लोसोफेरेंजियल नर्व की ब्रांच हेरिंग नर्व, ठीक है, और अपनी वेगस नर्व की ब्रांच कौन सी, अरोटिक नर्व, ठीक है। ये सप्लाई करती है अपनी किसको, अपन बोल सकते हैं ऐसा कि बैरोरिसेप्टर से इंपल्स लेके जाती है कहाँ पे, जो अपनी ट्रैक्टस सॉलिटोरियस में जो न्यूक्लियस होती है, सेंसरी न्यूक्लियस होती है किसकी, वासोमोटर सेंटर की, तो वहाँ पे लेके जाएगी। तो इन नर्व्स के थ्रू अपनी सेंसरी इंपल्स पहुंचेगी कहाँ, न्यूक्लियस ऑफ ट्रैक्टस सॉलिटेरियस में। तो वहाँ पे अपने क्या थे, sensory, sensory area. Sensory area मैंने आपको बताया था कि वो रेगुलेट्स करते हैं अपने किसको, वासो कंस्ट्रक्टर एरिया या फिर वासो डायलेटर एरिया को, ठीक, कंडीशन के हिसाब से। तो जो न्यूक्लियस ऑफ ट्रैक्टस सॉलिटेरियस में अपने सेंसरी, सेंसरी एरिया थे, उनने क्या किया, उनने इनिबिशन ऑफ वासो कंस्ट्रक्टर एरिया करवा दिया। जब वासो कंस्ट्रक्टर एरिया इनिबिट हो जाएंगे तो क्या होगा, डिक्रीज कर जाएगी वासोमोटर टोन, ठीक है। जो जनरली क्या करवा दी थी अपना वासो कंस्ट्रक्शन करवा दी थी, अब वो वासो कंस्ट्रक्शन कम करवा पाएगी, तो इस वजह से क्या होगा, ब्लड वेसल्स डायलेट कर जाएगी, और ब्लड वेसल डायलेट कर जाएगी तो BP अपना नॉर्मल पहुंच जाएगा, ठीक है। ये तो होगा अपना वासो कंस्ट्रक्टर एरिया के ऊपर इफेक्ट। अगर अब मैं बात करूं वासो डायलेटर, ठीक है, अब वासो डायलेटर एरिया को ये करता है स्टिमुलेट, ठीक है। अब वासो डायलेटर एरिया को स्टिमुलेट करेगा तो क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगी अपनी कौन सी, वेगल टोन, ठीक है। अपनी वेगल टोन जैसी इंक्रीज करेगी, आपको पता होगा बेटा वासो डायलेटर एरिया का करवाता था जनरली, वो अपनी वेगल टोन क्या, वेगल टोन प्रोड्यूस करवाता था। अगर आप स्टिमुलेट कर दोगे वासो डायलेटर एरिया को फिर से, ठीक है, तो वेगल टोन ज़्यादा बढ़ जाएगी। अगर वेगल टोन ज़्यादा बढ़ जाएगी तो क्या होगा, जो heart रेट थी, heart रेट थी अपनी, वो heart रेट अपनी क्या हो जाएगी, काफ़ी कम हो जाएगी। तो इस वजह से अपने को देखने को मिलेगा ब्रेडिकार्डिया, ठीक है। और उस वजह से क्या होता है, ब्रेडिकार्डिया की वजह से आपको कार्डियक आउटपुट कम मिलेगा। जब कार्डियक आउटपुट कम मिलेगा मतलब कम ब्लड निकल रहा है heart से, तो ब्लड वेसल्स में कम ब्लड जाएगा, तो इस वजह से ज़्यादा pressure ही क्रिएट नहीं होगा ब्लड वेसल्स में, तो इस वजह से भी अपना नॉर्मल BP हो जाएगा, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा था अपना बैरो, बैरो रिसेप्टर का mechanism, ठीक है। आगे और देख लेते हैं इसके बारे में अपन। तो क्या होता है, BP डिक्रीजेस और ऑकल्जन ऑफ द कैरोटिड, ठीक है, कॉमन कैरोटिड आर्टरी। अगर मान के चलो कि आपका BP डिक्रीज हुआ, ठीक है, किस वजह से हो गया कि ऑकल्जन हो गया अपना किसका, कॉमन कैरोटिड आर्टरी का, ठीक है। तो क्या होगा, decreasing pressure in the carotid sinus, तो इस वजह से कैरोटिड साइनस में भी pressure डिक्रीज होगा, तो इस वजह से इनएक्टिवेशन क्या किसका हो जाएगा, बैरोरिसेप्टर का। बैरोरिसेप्टर जनरली एक्टिवेट जब होते हैं बेटा जब BP इंक्रीज करता है, तो यहाँ पे BP तो इंक्रीज कर नहीं रहा है, डिक्रीज कर रहा है, तो बैरोरिसेप्टर तो इनएक्टिव रहेंगे। तो no inhibition of vasoconstriction centre, मतलब जो वासो कंस्ट्रिक्शन सेंटर्स थे वो जनरली तो कॉन्स्ट्रिक्ट करके रख रहे थे ब्लड वेसल्स को, तो उनका इनिबिशन नहीं हो पाया क्योंकि स्टिमुलेट ही नहीं हुआ बैरोरिसेप्टर, तो इस वजह से क्या होगा, आपका BP इंक्रीज ही रह जाएगा, ठीक है, सिंपल। अब बात करते हैं कैरोटिड बैरोरिसेप्टर्स की। तो कैरोटिड बैरोरिसेप्टर्स होते हैं, ये अपना मेनली जो फंक्शन शो करते हैं, ठीक है, वो अपना करते हैं 50 से 200 एम एम एच जी pressure के अंदर, ठीक है, इस रेंज में। और जो एरोटिक बैरोरिसेप्टर्स होते हैं वो अपना जो काम दिखाएंगे, ठीक है, वो दिखाते हैं अपना किसमें, 100 से 200 एम एम एच जी pressure की रेंज के बीच में, ठीक है।
Baroreceptor mechanism act against rise in the arterial blood pressure called the pressure buffer mechanism. इसका मतलब क्या हुआ बेटा, देखो pressure बफर mechanism, ठीक है, तो बैरोरिसेप्टर का mechanism कैसे एक्ट कर रहा है, ठीक है, against the rise in arterial blood pressure, मतलब कि blood pressure जो आर्टेरियल में blood pressure इंक्रीज हो रहा था उसके अगेंस्ट काम कर रहा है, ठीक है, मतलब उस arterial blood pressure को कम करवा रहा है बैरोरिसेप्टर, तो इसको अपन इसलिए इसको बोलते हैं अपन pressure बफर mechanism, ठीक है। मतलब बैरोरिसेप्टर का काम क्या है कि जो arterial blood pressure increase हो रहा था उसको कम करवाना, ठीक है, उसके अगेंस्ट काम करना, ठीक है। तो nerves from the baroreceptors called buffer nerve, ठीक है, ये तो बफर नर्व मैं पहले से ही बताता आ रहा हूँ क्यों बोलते हैं बेटा, क्योंकि ये BP रेगुलेट करवाती है, heart रेट रेगुलेट करवाती है, रेस्पिरेटरी सेंटर से भी रेगुलेट करवाती है, ठीक है, तो इसलिए इसको अपन बोलते हैं बफर नर्व, ठीक है। कौन सी, हेरिंग नर्व, और दूसरी कौन सी होती है अपनी बेटा, वो आपको कमेंट बॉक्स में बतानी है, मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है। सेकंड देखते हैं अपन अपना कीमोरिसेप्टर mechanism, ठीक है, कीमोरिसेप्टर्स का mechanism कैसे होता है, ठीक है, कि अगर कीमोरिसेप्टर्स कोई सेंसरी इंपल्स आएगी तो वो वासोमोटर सेंटर्स को कैसे स्टिमुलेट करेगी, कैसे इनहिबिट करेगी, तो उसकी वजह से क्या अपना चेंज आएगा BP में, ठीक है। तो receptors response to change in the chemical constant of the blood, chemical constant change होना मतलब कि क्या, पार्शियल pressure ऑफ ऑक्सीजन कम होना, पार्शियल pressure ऑफ CO2 बढ़ना, या फिर H plus ion का कंसंट्रेशन बढ़ना, तो इस वजह से क्या एक्टिवेट हो जाते हैं अपने कीमोरिसेप्टर्स, ठीक है। सिचुएशन देखें तो कहाँ carotid body and aortic body, पता है घिसा पट्टी लाइन है बेटा, ये तो आप जान गए होगे अभी तक अगर वीडियो देख रहे होगे तो, ठीक। जब क्या होता है, जब अपना BP डिक्रीज करता है बेटा, ठीक है, blood pressure डिक्रीज करता है, तो blood flow to the chemoreceptor is decrease, तो ब्लड फ्लो क्या कीमोरिसेप्टर्स की साइड कम हो जाता है, तो इस वजह से क्या हो जाता है, डिक्रीज ऑक्सीजन, तो कीमोरिसेप्टर्स के पास ऑक्सीजन कम हो जाएगी, कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा हो जाएगी और H plus ions का कंसंट्रेशन ज़्यादा हो जाता है, तो इस वजह से स्टिमुलेट कर जाते हैं अपने कीमोरिसेप्टर। जब कीमोरिसेप्टर स्टिमुलेट करे तो उनने क्या किया, उनने सेंड करी इंपल्स किसके लिए, वासो कंस्ट्रिक्टर एरिया के लिए या फिर वासो कंस्ट्रिक्टर सेंटर्स के लिए। कौन सी इंपल्स की, स्टिमुलेटरी इंपल्स। स्टिमुलेटरी इंपल्स क्या करेंगी, अपनी वासो कंस्ट्रिक्टर एरिया को स्टिमुलेट करेंगी, तो इस वजह से अपनी जो वासोमोटर टोन थी बेटा वो इंक्रीज करेगी। तो जब वासोमोटर टोन अगर इंक्रीज करेगी तो इस वजह से क्या होगा, अपना वासोमोटर टोन जब अपनी इंक्रीज करेगी तो उस वजह से वासो कंस्ट्रिक्शन इंक्रीज करेगा। जब वासो कंस्ट्रिक्शन इंक्रीज करेगा तो lumen of the arteries decrease होगा, तो इस वजह से अपना blood pressure इंक्रीज हो जाएगा। जब blood pressure इंक्रीज करेगा तो क्या होगा, ब्लड का फ्लो ज़्यादा हो जाएगा, तो वहाँ पे जितनी भी अपनी CO2 ज़्यादा थी और H plus ion का कंसंट्रेशन ज़्यादा था वो वॉश आउट हो जाएगा, ठीक है। सेकंड, और यहीं पे आपको एक चीज़ और बताता हूँ कि यहाँ पे देखो, send impulse to the stimulation of vasoconstrictor area, तो वासो कंस्ट्रिक्टर एरिया को तो इसने कौन सी इंपल्स भेज दी, स्टिमुलेटरी। लेकिन जो वासोडाइलेटर एरिया होता है बेटा, उसको जो अपना सेंसरी एरिया था, ठीक है, सेंसरी एरिया ही भेजता है इंपल्स अपना वासो कंस्ट्रिक्टर के पास, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या होता है, जो सेंसरी एरिया रहता है वो अपना इनहिबिटरी इंपल्स भेजता है किसके पास, वासोडाइलेटर एरिया के पास। ऐसे समझिए कि यहाँ पे कीमो रिसेप्टर्स थे, chemo receptors, chemo receptors C R, इसने किसको भेजी इंपल्स, अपने सेंसरी एरिया को, ठीक है। सेंसरी एरिया ने किसको भेजी थी, वासो कॉन्स्ट्रक्शन को, ठीक है। इस वजह से क्या होगा था, अपना BP इंक्रीज कर गया था, ठीक है, वासो कंस्ट्रक्शन की वजह से, ठीक है। अब क्या होगा, ये अपना भेजता है कौन सी इनहिबिटरी इंपल्स किसके पास, वासो डायलेटर एरिया के पास। तो इस वजह से क्या होता है, जो वासो डायलेटर एरिया का काम था वेगल टोन प्रोड्यूस करना, तो अब यहाँ पे जो वेगस टोन प्रोड्यूस हो रही थी वो क्या हो जाएगी, डिक्रीज। जब वेगल टोन बेटा अपनी डिक्रीज कर जाएगी तो इस वजह से क्या हो जाएगा, अपनी heart रेट अपने आप इंक्रीज कर जाएगी, ठीक है। तो इस वजह से अपना क्या BP ऑल्सो इंक्रीज कर जाएगा, ठीक है। समझ आ गया इतना। आगे बात करते हैं अब हायर सेंटर्स की, ठीक है। हायर सेंटर का mechanism देख लेते हैं। तो पहले बात करता हूँ मैं सेरिब्रल कॉर्टेक्स की, ठीक है। सेरिब्रल कॉर्टेक्स क्या करवाता था अपना, सेरिब्रल कॉर्टेक्स में एक एरिया होता था, एरिया नंबर थर्टीन, जो कंसर्न करता था इमोशनल रिएक्शन के साथ, ठीक है। तो वो इंपल्स भेजता है किसको, वासोमोटर सेंटर्स को, ठीक है। तो अब वासोमोटर सेंटर्स के पास इंपल्स आई, तो वासोमोटर सेंटर्स पे इंपल्स आती है, तो वो क्या करता है अपना वासोमोटर सेंसर्स जो अपना सेंटर है, ठीक है, तो वासो सेंटर, वासो जो अपना वासोमोटर सेंटर होता है बेटा, ठीक है, तो उसमें अपना सेंसरी एरिया होगा, तो सेंसरी एरिया ने इसको सेंस कर लिया, तो फिर सेंसरी एरिया क्या करेगा अपना, सेंसरी एरिया अपना स्टिमुलेटरी इंपल्स भेजता है किसके पास, वासो कंस्ट्रक्टर एरिया के पास। तो वासो कंस्ट्रक्टर एरिया स्टिमुलेट हो गया, तो उसकी वजह से क्या होगा, वासोमोटर टोन इंक्रीज कर जाएगी और फर्दर क्या हो जाएगा, अपना contraction of the blood vessel increase करेगा, तो अपना pressure इंक्रीज करेगा, मतलब BP इंक्रीज कर जाएगा, ठीक है। अगर मैं बात करूं कि जो सेंसरी एरिया था वो अपना भेजता है इनहिबिटरी इंपल्स किसके पास, इनहिबिटरी इंपल्स भेजता है वासो डायलेटर एरिया के पास। इस वजह से वेगल टोन क्या कर जाती है बेटा, वहाँ पे अपनी डिक्रीज कर जाएगी और अपनी heart रेट इंक्रीज कर जाती है, ठीक है। तो heart रेट इंक्रीज कर गई, ठीक है, heart रेट इंक्रीज करेगी तो अपना blood pressure भी इंक्रीज हो जाता है जनरली, क्योंकि कार्डियक आउटपुट बढ़ जाएगा, ठीक है। और जो heart रेट वाला फंडा है वो मैं आपको heart रेट के regulation में ये चीज़ पहले ही बता दिया हूँ, ठीक है। सेकंड देखते हैं आप हाइपोथैलेमस का काम, ठीक है। तो stimulation of posterior and lateral nucleus, जब स्टिमुलेशन होता है पोस्टीरियर और लेटरल न्यूक्लियस किसकी, हाइपोथैलेमस का, तो वहाँ पे कॉज वासो कंस्ट्रिक्शन, ठीक है, और इंक्रीज कर जाता है BP, ठीक है। और जब अपना, ठीक है, stimulation of pre optic area का होता है, ठीक है, जब प्री ऑप्टिक एरिया मतलब जो प्री ऑप्टिक न्यूक्लियस होती है हाइपोथैलेमस, अगर उसका स्टिमुलेशन होता है तो उस टाइम पे अपने को देखने को मिलता है वासोडाइलेशन, मतलब कि BP डिक्रीज कर जाएगा, ठीक है। फोर्थ बताता हूँ आपको रेस्पिरेटरी सेंटर से कैसे होता है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि रेस्पिरेटरी सेंटर से यहाँ पे देखते हैं अपन रेस्पिरेटरी सेंटर्स, ठीक है। तो क्या होता है जनरली जब रेस्पिरेटरी सेंटर्स में अपने क्या होते हैं, अपने एक चीज़ समझ, जब रेस्पिरेटरी सेंटर्स का स्टिमुलेशन होता है तब अपने क्या होता है, इंस्पिरेशन, ठीक है। और जब इनका इनिबिशन आता है, इनिबिटरी इफेक्ट आता है, ठीक है, वासोमोटर अपने रेस्पिरेटरी सेंटर्स के पास, तब अपना होता है एक्सपिरेशन, ठीक है, इनिबिटरी इंपल्स। तो क्या होता है जब अपना रेस्पिरेटरी सेंटर्स के पास स्टिमुलेटरी इंपल्स आता है तो उस वजह से अपने कुछ सेंटर्स क्या कर जाते हैं, स्टिमुलेट कर जाते हैं, तो इस वजह से क्या अपनी होती है, heart रेट इंक्रीज हो जाती है, ठीक है।
एच आर इंक्रीजेस, ठीक है। और, और क्या होता है, और जो अपने वासो कंस्ट्रिक्टर एरिया थे तो वो स्टिमुलेट हो जाते हैं, ठीक है, इस वजह से, इंस्पिरेशन की वजह से। तो वहाँ पे अपने को देखने को क्या मिलता है, अपने को वहाँ देखने को मिलता है वासोमोटर टोन ज़्यादा, ठीक है, और अपने को वहाँ फाइनली जो BP होता है वो इंक्रीज कर जाता है, ठीक है। एक्सपिरेशन में क्या होता था, एक्सपिरेशन में क्या होता था, अपना जो वेगल टोन होती थी वो कर जाती थी अपनी इंक्रीज, मतलब अपने को हार्ट रेट कम हो जाती थी, ठीक है। और उसके बाद अपना ये क्या करेगा, ये अपनी जो अपनी वासोमोटर टोन थी, ठीक है, वी एम टोन, ठीक है, उसको क्या कर देगा ये, उसको ये अपनी कर देगा डिक्रीज। तो इस वजह से क्या होगा, आपकी जो ब्लड वेसल्स थी वो डायलेट कर जाएगी, इस वजह से जो अपना BP रहता है वो डिक्रीज कर जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ कंडीशंस दे रखी हैं बेटा कि किन कंडीशंस में, अगर मैं बोलूँ कि अपन इंस्पिरेशन की कंडीशन में अपना हार्ट रेट इंक्रीज करता है, BP इंक्रीज करता है, ऐसा अगर मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, तो वो क्यों करता है, ठीक है। तो impulse from the respiratory centres, ठीक है, रेस्पिरेटरी सेंटर्स के थ्रू क्या जाएगी, इंपल्स जाएगी, ठीक है, टुवर्ड्स कहाँ, वासोमोटर सेंटर्स के पास, ठीक है, at the different phase of the respiratory cycle. तो इस वजह से अपने को क्या देखने को मिलता है, हार्ट रेट इंक्रीज और BP का इंक्रीज, ठीक है। सेकंड क्या, pressure changes in the thoracic cavity. जब pressure चेंज होता है थोरेसिक कैविटी में, इस वजह से क्या होता है, अल्ट्रेशन ऑफ वीनस रिटर्न। आपको पता है कि जब अपना इंट्राप्लूरल pressure काफ़ी कम हो जाता है, जैसा थोरेसिक केज बढ़ता है तो क्या होता है, जो अपना इंट्राप्लूरल pressure होता है वो काफ़ी नेगेटिव हो जाता है, इस वजह से सक्शन pressure डेवलप्ड होता है और वीनस रिटर्न ज़्यादा होता है। वीनस रिटर्न ज़्यादा होता है सक्शन pressure के कारण जो अपनी वेना कावा थी, ठीक है, इंफीरियर वेना कावा, तो उसका क्या होता है, डायलेशन, तो क्या होता है, राइट एट्रियम में ज़्यादा ब्लड पहुंच पाता है, ठीक है, तो क्या वीनस रिटर्न हो गया। और सेकंड क्या, अब वीनस रिटर्न ज़्यादा हुआ तो बेटा कार्डियक आउटपुट ज़्यादा हुआ। इससे पहले मैं आपको बता के आया था कि जब अपना वीनस रिटर्न ज़्यादा होता है तो राइट एट्रियम में ज़्यादा ब्लड पहुंचता है, तो राइट एट्रियम में स्ट्रेच रिसेप्टर्स होते हैं, वो स्टिमुलेट होते हैं, स्ट्रेच रिसेप्टर स्टिमुलेट होते हैं और हार्ट रेट को इंक्रीज करवाते हैं। जब हार्ट रेट इंक्रीज होती है तो वो वीनस रिटर्न ज़्यादा आया था जो, तो उसको वो बाहर निकालने की कोशिश करता है, तो इस वजह से कार्डियक आउटपुट भी बढ़ जाता है, ठीक है। आई होप कि आपको सारे कंसेप्ट समझ में आए होंगे यार, मैंने आपको पूरे कंसेप्ट समझाने की पूरी कोशिश की है, ठीक है, अपना बेस्ट दिया है आपके लिए, ठीक है, आप भी अपना बेस्ट दो। इसके बाद जाके बढ़िया अच्छे से नोट्स पढ़ लेना, सब चीज़ समझ में आ जाएगी, ठीक है। हार्ट रेट से रिलेटेड ही है बेटा ये, आप जब दोनों को साथ में रख कर पढ़ोगे तो आपके और कंसेप्ट क्लियर होंगे। बाकी अच्छे से पढ़ाई करो, मेहनत करो। Thank you for watching and keep learning.